वैसे क्यों आप इतने जो है ना, क्यों हर तनाज़े में क्रिकेट से रिलेटेड आपका नाम होता है, क्यों इतने मुतनाज़े हैं आप?
देखें, इसमें दो चीज़ें हैं। इसमें जो मेरे क्लब के कप्तान नौशी भाई हैं और जो मेरे वालिद साहब हैं, उन्होंने मुझे बस दो चीज़ें सिखाई हैं।
हम्म।
अगर झुकना है तो अल्लाह ताला के आगे झुकना है, और अगर क्रिकेट खेलनी है तो अपनी परफॉर्मेंस पे खेलनी है, और बाकी इधर उधर की बातें छोड़ देनी है।
हम्म। कान नहीं धरने।
जो मेरे दिल में बात होती है वो मैं बोलता हूँ। समटाइम कुछ लोगों को अच्छी लगती हैं और कुछ लोगों को बुरी लगती हैं।
हम्म।
जिन लोगों को बुरी लगती हैं वो बाद में अपने आप को थोड़ा सा गिल्टी फील करते हैं कि यार इसने बात सच्ची कही है, लेकिन हमने ऑन the spot इसका मजाक बनाया, कुछ बनाया।
हम्म।
ज़ाहिर सी बात है सोशल मीडिया का टाइम है, तो सोशल मीडिया पे वो चीज़ें पड़ी रहती हैं, तो कुछ भी चीज़ हो रही हो तो मीडिया वो नेगेटिव चीज़ें उठाता है।
हम्म। हम्म।
अब ज़ाहिर सी बात है हम माशाल्लाह सात भाई हैं, मैं सबसे छोटा हूँ, मेरे से जो पहले छः हैं उनकी शादियाँ हुई हैं।
माशाअल्लाह। हम्म।
ज़ाहिर सी बात है अगर मैंने अपने भाई की शादी पे इंजॉय नहीं करना, डांस नहीं करना, तो मैं किसी बाहर वाले की शादी पे तो नहीं डांस कर सकता।
एग्जैक्टली। हम्म।
तो अगर वो चीज़ अगर मीडिया वाले या कुछ लोग इस चीज़ को हाईलाइट करते हैं तो मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि यार हमारी फैमिली का है, अगर मैं अपनी फैमिली में नहीं इंजॉय करूँगा तो बाहर जाके थोड़ी करूँगा इंजॉय।
हम्म।
अगर मुझे म्यूज़िक का शौक़ है, मेरी फैमिली को कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मेरे ख्याल है किसी को कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए।
हम्म।
हर इंसान की पर्सनल लाइफ होती है, उसको प्लीज़ कभी भी हिट ना करें, और उस पर्सनल लाइफ में किसी को भी मैं परमिशन नहीं देता, और ना मैं किसी की पर्सनल लाइफ में जाता हूँ और ना हिट होता हूँ। मेरी परफॉर्मेंस पे बात करें मैं एग्री करूँगा, जो आपके दिल में है परफॉर्मेंस पे, क्रिकेट पे, उस पे आप बात करें मैं बिल्कुल भी माइंड नहीं करूँगा। लेकिन पर्सनल लाइफ पे मैं किसी को भी परमिशन नहीं देता कि मेरी पर्सनल लाइफ को हिट करें। मैं सबसे पहले तो इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मैं ख़ुद इनके ड्रामे बहुत शौक़ से देखता हूँ।
हाँ जी बिल्कुल, हमें मालूम है।
मैं ख़ुद मैं खुद इनके पास जाके देखता हूँ, मैं फ़ोन करता हूँ कि यार मैं आ रहा हूँ।
हम्म।
न्यूज़ें भी चलती हैं जी Umar जा रहा है, Umar ये कर दिया, Umar ने ये कर दिया।
हाँ जी। हम्म।
अगर ये ड्रामे अच्छे नहीं बना रहे तो मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इनका ये काम बंद कर दें।
हम्म।
ਉਹ ਸਾਡੇ ਮਗਰ ਕਿੱਥੇ ਬਹਿ ਗਏ ਅੱਲਾ ਦਿਓ।
नहीं देखें आप, मैं आपके पीछे नहीं पड़ा, आप ये देखें कि आप लोगों की वजह से वहाँ पे मैं भी देखने के लिए आता हूँ आपका लाइव ड्रामा, वहाँ पे चार पाँच सौ लोग बैठे होते हैं और आपकी वजह से वो कितनी टेंशनों से हट के वो टिकट लेते हैं, आपका ड्रामा देखते हैं, आप लोग उनकी कितनी टेंशनें दूर करते हैं, आप लोग उनको हंसाते हैं, आप लोग उन्हें रिस्पेक्ट देते हैं, वो आपको रिस्पेक्ट देते हैं, टोटली लाइफ चेंज कर देते हैं।
बिल्कुल।
जब वो वहाँ से जाते हैं तो वो हंसते खेलते हुए जाते हैं।
Umar, आप मुझे ये बताएं कि Usman Qadir से आपका क्या रिश्ता है, क्योंकि जब उन्होंने आपको Out किया तो उन्होंने एक Parchi दिखाई जिसके ऊपर लिखा हुआ था अल्लाह is the best planner.
I guess as a मुसलमान हम सबको पता है कि अल्लाह ताला is the best planner है, और उसके दिमाग में वो जो चीज़ आई है उसने हाईलाइट किया और उस चीज़ को मैं अप्रिशिएट करता हूँ।
बेशक।
मेरे आप ब्रदर इन लॉ है वो।
अच्छा, ब्रदर इन लॉ हैं, ठीक है।
तो ये Parchi दिखाने की कोई स्पेसिफिक वजह नहीं थी?
I don't know, अगर मुझे पता होता कि मुझे Out करने के बाद दिखाई है तो शायद मुझसे जाके पूछ लेता। जब मैं Out जब मैं Out हुआ हूँ तो मैंने तो पीछे पलट के भी नहीं देखा, ना लेग अंपायर की तरफ देखा, क्योंकि मुझे ऑटोमेटिकली पता चल गया था कि मेरा पाँव थोड़ा सा आगे चला गया, मैं स्टंप Out हो गया हूँ।
अभी तक पूछा नहीं? ओके।
तो मैं अपना सर नीचे फेंका, उस वक्त मैं बाहर चला गया था।
देखिए, एक तो वो आपकी फैमिली का हिस्सा है, तो इस तरह से मीडिया में इतनी ये चीज़ हाईलाइट करनी नहीं चाहिए थी, क्योंकि उसके बाद काफ़ी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई। लोगों को ये लगता है, बहुत सारे क्रिटिक्स ने इस पर ये कहा कि उन्होंने ये Parchi इसलिए दिखाई कि शायद उनको भी ये लगता है कि उनके लेट डेब्यू की वजह जो है वो आप हैं।
मेरा ख्याल है मैं बैट्समैन हूँ, वो बॉलर है, मैं किस लिए मेन वजह हूँ? I guess इंसान का जो हार्ड वर्क होता है, जो टैलेंट होता है, वही इंसान को पाकिस्तान खिलाता है। अगर उसने पहले हार्ड वर्क किया होता तो वो जल्दी खेल जाता, उसने थोड़ा सा लेट किया है तो ज़ाहिर सी बात है थोड़ा सा लेट खेला है, लेकिन मेरी बेस्ट विशेज़ उसके साथ हैं।
बेशक।
अगर आप पलट के देख लेते तब यकीनन कहते, देखा जो Out होके क्रीज की तरफ अपने ही रिश्तेदारों से मुलाकात हो गई।
ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬੜੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ?
ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਨਤ ਮਲਾਮਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੀ ਗੱਲ ਦੱਸੋ?
ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰਕ ਪਿਆ, ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ।
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦਿਓ ਜੀ।
देखें, एज ए पाकिस्तानी आप सबको, हमें, मेरी पूरी फैमिली को फ़ख्र है कि जितने भी मेरे रिश्तेदार हैं वो पाकिस्तान को सर्व कर रहे हैं, पाकिस्तान का नाम ऊपर कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आगे और भी हमारे जो रिलेटिव्स हैं उनके बच्चे खेल रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्तों में वो भी पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे।
माशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह।